कि यूर वाचिंग इजी इंग्लिश विजग जी सर तो माइडिया स्टूडेंट आज असी करांगे टैंस दे इजी रूल्स तो जे आप जीने इंग्लिश सिखणी हैं इंग्लिश बोलन दा ब्यास करना है इस करके सब तो जुरूरी जो चीज है ओ है तो अड़ी टैंसे सी ज करना है इतने इजी हो जानगे कि साठे सारे जितने रूल से चाहिए जो u सारे जानंखे अपनी इंग्लिश इन्वे पड़े तैंसे अप जी है मेरी अमीद सारे विज़ी हारतिको जीमी केंसी दसनी तो किया मैं तो पढ़ा रहे हैं तुसी मैंने सुन रहे हो तुसी सवेरे उठेजी तुसी उन्हें कम करोगे ए जितने भी कम हो रहे हैं जितने भी क्रियाम हो रहे हैं जितने भी वर्ब हो रहे हैं ओ सारे किसे समय दे जाता ओ हो चुक्या हुंदा है जहां फिर हो चल रहे हुंदा है जा फिर आन वाले future which ओ होन वाला हुंदा है जिस दिस नहीं उमीद होंदी इस दा मतलब जो असी इस तो पहले हिंदी और पंजाबी ची काल कीते हैं असी इक कीता वर्तमान काल दूसरा सी कीता पूत काल और तीसरा सी करांगे पविश्यकाल इसनों सी कहने हैं भविश्यकाल जो सी पंजाबी ती काल कर देयां इसनों सी कहने हैं वर्तमान काल इसनों सी क्या सी पूत काल और इसनों सी कहांगे पविखत काल अदक देखो किते परमें चल रहे हुंता है वैसे सीक्मेंस इस इस तरह वी कर सकते हैं पूथ पहले ला सकते हैं वर्तमान जो चल रहे हैं याहन आया नहींड जिस बार उसनुश्मभावन है आसी उसनों तीज़े काल दे तोरते लेने हैं परंतु इतना काफी नहीं है क्योंकि असी इस विच एता देख्या अभी हिंदी और पंजाब इची काल देते हैं परकार ने परंतु जिदो असी इंगलिश ग्रैमर कर दे हैं उस समय सनू टैंसे सिच है निचोड निकल दे है भी जो कम है ओ किस समय हो अगले और वले समय वेच होएगा दूसरी कहाल है भी कम कंशना हो चुके है और कितना work डन है यानि कम हो रहे है कि कम हो रहा है यानि अजरी चल रहे है कि कम संपूर्णीच ओ चुके और फिनिश हो चुके पर timber फैक्टली ओवर चुके यहां जो की कम चल रहे हैं इतने समय तो लगातर चल रहे हैं इस तरह असी टेंस दी वंड कर देयां संखेब तोरते असी जो हुन तक पढ़ेया ओ पढ़ेया जो काल है जो समय ओ एक ताप उतकाल है जो बीच चुक है दूसरा जो वर्तमाने चल रहे है और तीसरा प्रिक्ष जो आनवला जिसी संभावन है असी त दो केंटे दे लगातर बना के एनी कहनदा भी तुसी आज एक केंटे दो कंटे मेरे नाल बैठो असी इसका मूं सहजे सहजे करांगे होसा इस तेरां वीडियो बनन के बारां वीडियो बनन इस बरहें आसी कुछ कह नहीं सकते लोज जी सहजे सहजे प्रेक्ष शुरू कर द है कि सानु तेन कालांदी बजाए सानु बारां यूनिटां वीच वड़ने पहरें बारां एकाईयां वीच वड़ने पहरें आसी इस दा एक और फिर चार्ट मना के डिसकस कर दें होनसी टैंसी इस तरह भी देख सकते हैं जिमेंसी क्या सी बीगते प्रेजेंट काल है वर्त प्रेजनली मन काल फिर एक पास टेंस यानि पूसकल और फिर लिख यासी फ्यूचयत काल यानि पविखद काल पंजाब वीच उन्गीं की प्रेज cidade आज़ेंट है पाहस्टै व्यूच्छ रूप्त किद्ण करने ने और इस रूल किने सब्सक्राइब पहले गाल अ है प्रेजेंट अधिए का पिरायडा लुजडियो छॉट्ध है प्रहसर नेकिने अधिया डैले प्रहसर पर प्रहसर हुट चौन्टिनिवाह हमें पढ़ाए है आजहाव है कि आजह मतरव है। इस तरह नीड तैन स्विछ तरह पढ़ा पाउ पैदा है। पंच्छी उड़ता है अधा मतलब अध्यापक पड़ा रहा है इता मतलब है कि अध्यापक अजे कॉंटीन्यू लगातार पड़ा रहा है क्योंकि वर्तमान काल है इस करके अध्यापक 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 पड़ा रहा है होने थे अध्यापक पड़ा रहा है इसनो किस तरह बयान करांगे अपने इंग्लीजे सेंटेंस विच जा फिर अध्यापक पड़ा रहा है अध्यापक पड़ा रहा है इता मतलब है इसने विच की की पहचान लगाए जिद बाद इसी गई गाल करांगे भी सानु पता लगजे भी ओ पढ़ांदा नहीं ओ अजे भी पढ़ा रहे है अगली जड़ी गालां दी है अध्यापक पढ़ा चुक है थे परफेक्टली ओ कम फिनिश हो गया ओवर हो गया तो मतलब किसे कम दे होने खतम ह दी गाल होई है यानि प्रेजंट टेंस विच वरतमान काल विच कोई कम प्रफेक्टली कंप्लीट हो चुक है फिनिश हो चुक है जो तो सी फिनिशिंग दी पाउप एदा कर देया इस विच आसी किस तरह केड़े शब्द लाके केड़े अक्जलिरी वर्ड लगा मांगे व देया पुक्त परफेक्ट अब्रूल अलगने पर चौता कबूतर घरको इस विच दो शब्द ने परफेक्ट इस विच एगल अधर प्रतू जिदो किसे इस तरह होई जावे ओ तिन साला तो पड़ा रहे है ओ स्वेर तो पड़ा रहे है जहां दो केंटे दो पड़ा रहे है जिदो किसे कॉंटीनु टेंस विच जिदो समा एड हो जावे ता ओ जो टेंस है फिर कॉंटीनु देनन दा क्योंकि उसे परफेक्ट वाले कुछ अंश लग दे कुछ पार्ट कुछ पुर्जे लग दे इस करके पामेव कॉंटिनु है प्रंतु उसे ची काल एड होगे उसे ची कोई टाइम दा मेंशन एड होगी इस करके फिर ओ चोत्थे प्रकारदन दे जिस ची एदे परफेक्ट वाले भी कुछ गुण कुछ पुर्जे लग दे और कॉंटिन सालन तो पड़ा रहा है जो इस तरह दा सेंटेंस एवले चाजे फिर ओ चोत्थे टेंस बनदा है प्रेजेंट परफेक्ट कॉंटिनु इदा मतलब है इस वर्तमान काल दे भी अगों चार इस तरह दे हिससे ने इसनों किस तरह याद करना है यादता बिल्कुल करना है नही सेंटेंस विचे हिंदीदे संटेंस विचे अखीरी चांदा है आया गया बताया या गई बताई पढ़ाई सुनाई इस प्रकार दे सेंटेंस तो हो या आवाज तो जो एंड हुन्द उससे चीसिलगा नहीं पास्ट इंडेफिनेट यानि अधिया पक ने पढ़ाया अधियापक ने पढ़ाया एह है past indefinite इस दा past continue के दमड़ा मांगे भी अधियापक पढ़ा रहा सी एदा मतलब continue सी परहन तो पूत का यह नहीं पिछले बीते समय बिच सी इस करके अधियापक पढ़ा रहा सी फिर अधियापक पढ़ा चुके यह यहां चुका सी एथे पढ़ा चुके यह नहीं कम फिनिश हो चुका सी जिदो सी perfect रूप बिच लमांगे इदा मतलब है भी कम हो चुके सी है past tense काल चल रही है अगली काला है past perfect continue अधियापक पढ़ा रहा सी जिदना सी present वेज़ कीता सी अधियापक स्वेर तो पढ़ा रहा है अधियापक 10 साल तो पढ़ा रहा है इस दा मतलब जी अधियापक पढ़ा रहा थे continue है पर तो जिदने हो चुके काल लग गया उस काल करके उधा टेंस दा रूप बदल गया और नियम यानि उधे पुर्जे भी बदल गया उनसे देखांगे भी जो past perfect continue है एथे लिखें अधियापक पढ़ा रहा सी अधियापक दो केंटे तो पढ़ा रहा सी अधियापक 10 साल तो पढ़ा रहा सी अधियापक दो दिना तो पढ़ा रहा सी जो तो सी एथे गल करांगे फिर जो continue है ओधे पुर्जे ओधे रूल ओधे वर्ड चेंज होके फिर बढ़ेंगा past perfect continuous होना सी गल कर देयाँ पविखत काल दी पविखत काल तो पाव है भी अजे कम होया नहीं अजे कम होना है उधियासी संभावना कर सकते जिए के सी गल किती सी present indefinite इस दा मतलब है अधे आपक पढ़ा होंदा ओधी आदत है याजे भी पढ़ांदा है एधे बारे definite नहीं सीगा दूसरी काल सी past indefinite यानि उसने पढ़ाया अगली काल है भी जो पता नहीं है आण वाले सम्मेंदी संभावना दी काल है फिरस लिख कह सकते हैं एनों indefinite कह सकते हैं एक गल दुबारा सुन लो भी indefinite नूँ आज कल असानी तोरते समझान ली इस नूँ simple word नाल भी बदल दिता जान दा है यानि simple present simple past simple future परंतु जो इस टेकिनिकल नेम है ओ है present indefinite past indefinite और future indefinite जिदो सी इस sentence बढ़ाया अधे आपक पढवेगा जिदो continue किती जाय से विच्थ तैसी लिखांगे अधे आपक पढ़ा होवेगा इता मतलब है अजर उसे पढ़ा रहे होण दी संभावने इच्छलो सेंपारी से नहीं रहावेगा उदली अंदे फ्यूचर कॉंटीन्यू एथे जिदा सी गल किती सी एथे फिनिश ओन दी गल फिनिश ओन दा पाव है जिस तो बढ़े असी प्रेजेंट परफेक्ट इस न मतलब सी अध्यापक पड़ा चुक्या है अध्यापक पड़ा चुक्या सी अध्यापक प पड़ा चुक्या होवेगा जो तो होवेगा वली गाल है ना ता फिर फिचर आएगा एथे फिनिशिंग दी गाल पता लग दिया एथा मतलब भी फ्यूचर परफेक्ट टेंस दी गाल लो रही है इससे की रूल ने असी अगली वीडियो से गाल करांगे असी पहले गाल कित है प्रेज़ेंट कॉंटि दी और प्रेज़ेंट परफेक्ट कॉंटिनु दी जो एही कॉंटिनु टेंस ही जूता फिर बदल वाली गाल नहीं इससे प्रकार जो तो स्वेर तों पड़ा रहा होवेगा स्वेर तों बारिश पहा रही होवेगी है पही नहीं है है संभावना पर विखत दी गाल है प्रन्तु पता लगदा है भी एन्ने समयतों चाल रहा होवेगा ज़ह सी कौन्टीनिम भी गाल करतें लिए और नसमयद करतें अब आसविच हो सकार आत्म यानि हाँ बाचक sentences वाका दी गाल किती जी असे किने affirmative sentence यानि जीड़े सकारात्मक या हाँ वाचक होंदे है जिस विचे नौट जो शबद है तो नदसाजी जो नौट शबद है helping वर्ब तो बाद आएगा helping वर्ब अगजलरी वर्ब के रहे होंदे ने असी इस बार पहले भी गाल कर चुक है और अग्गे आन वली वीडियोच भी गाल करांगे अगली गाल है interrogative जो प्रशन वाचक sentence होंगे इना tenses विच उना विच किस तरह फेर बदल करना है असी उस दी गाल करांगे एने types of sentences एक ते affirmative यानी सतारन दूजे ने negative यानी नकरात्मक ना वाचक और तीजे ने interrog यानी प्रशनिक यानी प्रशन वाचक वाके इना विच असी इना tenses नूँ यूज करांगे फिर नाल यासी भी गाल करांगे भी sentence दे इना tenses केड़े केड़े पार्ट सुन दे एक ते main verb है जी मैं कि असी कहने है work, read, learn, sing, play, read, break, rise and so on यानी इस तरह बड़े सारे असंखे व forms ने वाप दे कि दग दग चेंज अन्दे असी उस बारे गाल करांगे और इस दी PDF तनों मोहिया करांगे क्योंकि ए जो हजार असी वाप दे तिन रूप दे आंगे, क्रिया दे तिन रूप दे आंगे, एक description ची नहीं आसे इस करके असी इस विच अगली विच उस तो अगल देख लेना, इनन वह सी करने है, conjugation of verb जिवें कि असी हुनी गाल किती है, भी वाप दे तेन रूप ने, sing, sang, sung, go, went, gone, ए जो शब तेन रूप ने किसे करिया दे, इस आसी conjugation of verb करने है, एक उन्द रहे बेस रूप जिदा आसी करने है, गो, एबेस रूप है, बेस फार्म है वर्ब दी, एक है past, यानि second form, जड़े की सरफ एक को टैंस से चले दी है, वो केड़ा टैंस है, आसी next time करांगे, एह है past form of verb, एक है third form, जिसमें से करने है past participle form of verb, कितना कितना है इस रूप चेंज होंगे, इस दा अबयास तो सी आप करने है, अगली गाल जो main है, इस introduction, यानि auxiliary verb केड़े केड़े ने, इना विची जो मुख मुख तोरते, जो सहयक या सहयोगी करिया लग दिया ने, उन्होंते रूपे, do, does है, किते किते लग दे है, गाल करांगे अपा, did है, is, am, are, was, were, has, have, had, और will, shall, एह जो auxiliary verb ने सहयक करिया दिया सी, अगली वीडियो जो आप जो ने वीडियो कि दंद लगी, इसे नाल आउन वाली वीडियो जोड़े रो, ऐस रफ इंट्रोडक्शन सी, इजी रूस दी, जड़े कि यसी टैंस स्विच करांगे, इस वीडियो नो दुबारा देखो, जिदा जिदा तुसी अगिया वीडियो देख दे जाओगे, तो अड़ा टैंसिस बारे, जो टफ ख्यालात ने, जो इंपॉसिबल ख्याल ने, वो बहुत इजी होंदे जानगे, इस नाली आप जी अपनी अशीरवद भी पेज दो, तांकि ये पंजाबी इमाम बोली रही, आप दी से वाचल दे रहे, इसाज़त देओ, वाहिगुर ज का खल सा वाहिगुर जी की फते, नम्याँ वीडियो समय सिर्प राप्त कर ले, साड़े चैलन नो सब्सक्राइब करो, नाल ही बेल आइकॉन दे बटन न दबाओ, जे कर रहे वीडियो आपनो पसंद आए, ना लाइक करो, तेस वीडियो नो हो रहा नाल बात बात शेयर करो झाल प् . एम्लिक जी बेल सा में ये बर्म एक्रीबस्वे बर्ढक्रIA बनाच है, मियन कर दो, ना लाह च्ते आच्ट नज बझता है